हेलो दोस्तों, Work From Home यानी कि घर से काम पर Avyud अकादमी के इस नए वीडियो में आपका स्वागत। इस वीडियो में हम उन फायदों या एडवांटेजेस पर चर्चा करेंगे जो घर से काम करने से जुड़े हैं। बस आप बने रहें हमारे साथ इस वीडियो के अंत तक, ताकि आपको Work From Home और पार्ट टाइम जॉब पर सबसे ऑथेंटिक और सटीक जानकारी मिल सके इस वीडियो में। हाँ, एक बात और है कि हमने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उन सभी वीडियोस के लिंक डाल दिए हैं जो कि Avyud अकादमी ने बनाए हैं Work From Home और पार्ट टाइम जॉब पे, आप उसे जरूर देखें। आज सारी कोरोना वायरस के महामारी के चलते लॉकडाउन सिचुएशन का सामना कर रही। इस कोरोना बंदी से कंपनियां बंद हैं और उन्होंने अपने स्टाफ और प्रोफेशनल को, काम करने वाले कर्मचारियों को घर से काम करने का इंस्ट्रक्शन या निर्देश दे रखा है। हाल में एक खबर आई थी कि आजकल इंटरनेट पर Work From Home और पार्ट टाइम जॉब की तलाश अचानक कई गुना बढ़ गई। यहाँ तक कि आजकल प्रोफेशनल और एजेंट्स और कंसल्टेंट भी घर से काम कर रहे हैं और वे जॉब पोर्टल्स पर अपने लिए part time, freelance, work from home काम खोज रहे हैं। जैसे कि हम सभी जानते हैं कि हर काम के कुछ प्लस और कुछ माइनस पॉइंट्स होते हैं, उसी तरह Work From Home यानी कि घर से काम करने के भी अपने कुछ फायदे हैं और कुछ नुकसान हैं। हम अगर उसके फायदे और नुकसान को जान जाते हैं तो हम उस पर काम करके फायदों को बढ़ा सकते हैं, नुकसानों को कम कर सकते हैं और अपनी प्रोडक्टिविटी बढ़ा सकते हैं। अतः आप इसको ज़रूर समझिए और ध्यानपूर्वक समझिए, ये आपके लाभ के लिए है। कोरोना बंदी से एक चीज़ हमें और समझ में आई है कि पूरा का पूरा विश्व कभी भी अचानक लॉकडाउन सिचुएशन यानी कि बंद हो सकता है और एक नया काम का कल्चर अब जो जोर पकड़ेगा वह है Work From Home, यानी घर से ही ज़्यादा से ज़्यादा लोग बैठ के काम करें। तो इस वीडियो में हम सबसे पहले घर से काम करने के फायदे के बारे में चर्चा करेंगे। घर से काम करने के जो डिसएडवांटेजेस हैं, जो उसकी कठिनाई या मुश्किलें हैं, उसके बारे में हमने अपने दूसरे वीडियो में बात किया है, उसका लिंक भी हम इसके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दें। तो चलिए अब चर्चा शुरू करते हैं advantages of working from home पे। तो पहला एडवांटेज या लाभ है कि घर से काम करने पर एक फ्लेक्सिबल टाइमिंग होती है। हम ऑफिस जाने के लिए हमें कोई जल्दीबाजी नहीं रहती और हम भागा दौड़ी से बच जाते हैं। हम जब चाहें उसी समय काम से ब्रेक ले सकते हैं। साथ ही ऑफिस न जाने से पैसे और समय दोनों की बचत होती है।
हम काम करते वक्त सुकून महसूस करते हैं और ये इसका सबसे पहला एडवांटेज है। दूसरा लाभ है कि कस्टमाइज्ड एनवायरनमेंट होता है, यानी कि हम एनवायरनमेंट जो वर्किंग एनवायरनमेंट है उसको अपने ढंग से बना सकते हैं। Work From Home या वर्किंग एनवायरनमेंट को अपने ढंग से आप निर्धारित कर सकते हैं, जैसे कि लाइटनिंग का अरेंजमेंट हो, टेम्परेचर हो, फर्नीचर हो, सेटिंग्स हो, या यहाँ तक कि आपका काम करने का मूड हो। इन सभी को आप अपने ढंग से अपने एनवायरनमेंट में कस्टमाइज यानी कि अपने तरीके से करके Work From Home कर सकते हैं। मूल रूप से आप उस ढांचे में काम कर सकते हैं जो आपको सबसे अच्छा लगता है और यह सब आपको खुश रखता है और आपकी प्रोडक्टिविटी बढ़ जाती है। वैसे एक और लाभ जो है वो है पैसों की बचत होना। आप न केवल ऑफिस जाने के लिए पैसे बचते हैं, बल्कि आप अन्य क्षेत्रों में भी पैसा बचाते हैं। आपको कोई फॉर्मल कपड़ा या पॉलिश्ड जूते पर पहनने की आवश्यकता नहीं रहती और आपका उस पे पैसा खर्च नहीं। और अगर आप इस तरह के कपड़े या जूतों का प्रयोग जो फॉर्मल सूट वगैरह है उसका नहीं करते, तो भी जो आप इनफॉर्मल कपड़े अलग-अलग दिन अलग-अलग पहनते हैं और उस पे जो आपका खर्च होता है वो भी बच जाता है। इसके साथ आपका खाने पर भी और कॉफ़ी आदि पर भी खर्चा कम हो जाता है, क्योंकि जब आप घर में रहते हैं तो आप स्वतः का लंच करते हैं और जो कॉफ़ी भी आप पीते हैं वो भी आप अपने पैसे खर्च किए बगैर घर में ही उन कॉफ़ी की चुस्की आपका एक बहुत बड़ा पैसा जो है, जो आपको अपने लंच और कॉफ़ी आदि पे खर्च होता है, उसमें बहुत बड़ा बचत आपको दिखाई देता है। अतः एक ये आपके लिए बहुत बड़ा मॉनेटरी गेन होता है। जो दूसरा ला, लाभ आपको Work From Home होता है वो है कि आप काम पर मोर फोकस्ड होते हैं और आपका डिस्ट्रैक्शन कम होता है। यदि आप दृढ़ता और इच्छा शक्ति से अपना दिनचर्या, ऑफिस दिनचर्या जो आप घर में करते हैं उसका पालन करते हैं और बगल के रूम के टीवी से विचलित नहीं होते, और या आप अपने आप को इस तरह ट्रेन कर लेते हैं कि जो बगल में कमरे में जो टीवी चल रहा होता है उस उस उससे आप विचलित नहीं होते, तो आप अपने काम पर ज़्यादा फोकस कर सकते हैं, क्योंकि आप जो है ऑफिस में सहकर्मियों से डिस्टर्ब होते हैं, वो घर में आप नहीं होते। आपकी जो अनावश्यक डिस्ट्रैक्शन जो है जो ऑफिस में होती है, अननेसेसरी मीटिंग वगैरह के में जो आपको भागना पड़ता है, उसका आपको इंटरप्शन या डिस्ट्रैक्शन नहीं फेस करना पड़ता घर में। आप इन सभी तरह के अननेसेसरी इंटरप्शन से बच जाते हैं और अगर आप अपने को खुद एक सिक्योर्ड एनवायरनमेंट और सील्ड एनवायरनमेंट में बंद करके घर में काम करते हैं तो आप अपने काम पे ज़्यादा फोकस्ड होते हैं और डिस्ट्रैक्शन से बचते हैं, आपकी प्रोडक्टिविटी बढ़ती है और आपका काम की क्वालिटी भी अच्छी होती है। घर और परिवार से निकटता, ये जो एक लाभ है, ये बहुत बड़ा लाभ होता है कि जिसे हम कहते हैं कि proximity to the family members. कई लोग का अपने परिवार से जो निकटता और यह घर यह घर पर ही होने का जो कन्वीनियंस जो बहुत सारे लोगों के लिए होता है, वो उनके लिए बहुत कंफर्टिंग होता है। यानी कि जब आप घर से काम करते हैं तो आपके जो परिवार के लोग जो आपके निकट रहते हैं और आपको वो बहुत कंफर्टिंग होता है। आपकी जो एक चिंता होती है परिवार के लोगों को जब आप ऑफिस जाते हैं उनके बारे में, तो वो कुल जो है आपके पास नहीं रहती क्योंकि आप परिवार के साथ ही रहते हैं। कई माता-पिता के लिए यह एक सुखद अनुभव होता है कि वो अपने परिवार के साथ और अपने बच्चों के साथ या परिवार के सदस्यों के साथ जब भी ज़रूरत पड़े वो उनके पास अवेलेबल हो सकते हैं। यह बात जो है परिवार के बुजुर्गों के साथ भी लागू होता है कि जब बुजुर्गों को आवश्यकता हो तो आप चूंकि घर पे ही हैं, आप उनके कभी भी और किसी भी समय उनकी छोटी सी छोटी ज़रूरतों को भी पूरा कर देते हैं। तो ये एक बहुत बड़ा लाभ और सुकून होता है कि आप घर के टेंशन से बिल्कुल मुक्त हो जाते हैं। एक और जो लाभ होता है वो होता है बेटर वर्क लाइफ बैलेंस, यानी कि बेहतर कार्य और जीवन का संतुलन। आज के युग में हम एक बेहतर कार्य और जीवन का संतुलन बनाने की कोशिश करते रहते हैं। जब हम Work From Home करते हैं तो हमारे पास काम करने का, रिपोर्ट करने की बहुत फ्लेक्सिबिलिटी होती है और हम एक ऑप्टिमल बैलेंस बना लेते हैं वर्क के बीच में और अपने घर के बीच में। तो इस ऑप्टिमल बैलेंस के चलते हाँ, हमारी जो है ज़्यादा एक बेटर वर्क और लाइफ बैलेंस बन जाता है, जो आजकल बहुत ही दुर्लभ चीज़ है। आपको एक और जो लाभ होता है कि आप अधिक सीख सकते हैं। You can invest your time in more learning the new things and you are also much independent than आप जब ऑफिस में काम करते हैं। चूंकि आपके कोवर्कर्स और टेक टीम आपके पास नहीं रहती है, ये भी एक बहुत बड़ी बात है कि जब नहीं रहती है तो आप जब भी किसी प्रॉब्लम में, समस्या में फंसते हैं तो उसका उत्तर आप स्वयं तलाश करना चाहते हैं, क्योंकि वो जो समस्या होती है वो तो बार-बार जीवन में आती रहती है, तो आप उसका तरीका ढूँढने लगते हैं कि कोई भी समस्या आए तो हम उसका समाधान कैसे कर सकते हैं। तो इससे आप नई चीज़ें सीखते हैं, आपको सीखने की तरीके आते हैं और आप अपनी समस्याओं को खुद भी सॉल्व करने लगते हैं। तो इससे आपका अनुभव बढ़ता है, आपका स्किल डेवलपमेंट होता है, आपकी प्रोडक्टिविटी बढ़ती है, आपकी क्वालिटी बढ़ती है और आपकी आत्मनिर्भरता यानी कि आप इंडिपेंडेंट हो जा होते जाते हैं। ये सही है कि आपके पास फ़ोन पर सवाल पूछने और उत्तर पाने का एक एक सॉल्यूशन रहता है, पर घर से काम करते वक्त आप ज़्यादातर गूगल सर्च करने लगते हैं, उस समस्या से रिलेटेड गाइड को डाउनलोड करने लगते हैं, आप ऑफिस की विकिपीडिया को सर्च करने लगते हैं या इस तरह से रिलेटेड विकिपीडिया को सर्च कर लेते हैं और इससे आपका इंडिपेंडेंट बढ़ इंडिपेंडेंस जो है आपका वो बहुत बढ़ जाता है। साथ ही आपका एक बेहतर स्वास्थ्य भी आपको मिलता है जब आप घर से काम करते हैं। घर से काम करने में आपका बहुत आ, सारा समय बच जाता है, जिसका आप उपयोग अपने शारीरिक व्यायाम में लगा सकते हैं। साथ ही आप अपने सामान्य शरीर और मानसिक स्वास्थ्य का भी ज़्यादा ध्यान रख सकते हैं। घर से काम करने का सबसे बड़ा जो लाभ होता है और वह है कार्य कार्यालय यानी कि वर्क प्लेस के राजनीति से बचना, और ये सबसे बड़ा बोनस होता है। जो लोग घर से काम करते हैं वो ऑफिस के गॉसिप से बच जाते हैं और वो ऑफिस के दलदल राजनीति में इन्वॉल्व नहीं होते, किसी का साइड नहीं लेते और इन चीज़ों से वो बच जाते हैं जो कि एक ट्रेडिशनल वर्क सेटिंग के में इन्वॉल्व होने पर नहीं हो पाता। यह हम लोगों के लिए बहुत बड़ा बोनस है। तो दोस्तों, हमें उम्मीद है कि इस वीडियो की सारी जानकारी आपको समझ में आ गई होगी और आपने उन्हें अच्छी तरह नोट कर लिया होगा। और जब भी आप घर से काम करेंगे तो आप अपने इन सभी एडवांटेजेस को ध्यान में रखते हुए उस पर और इम्प्रूव करेंगे, अपनी वर्क की क्वालिटी को इम्प्रूव करेंगे, प्रोडक्टिविटी बढ़ाएंगे और अपने लिए ज़्यादा से ज़्यादा इनकम कर सकेंगे और इस वीडियो का लाभ उठा सकेंगे। दोस्तों, अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ इसे लाइक करें, इसे शेयर करना ना भूलें, कमेंट करें, क्योंकि आपके कमेंट ही हमें और अच्छे वीडियो बनाने के लिए प्रोत्साहित करते हैं। आपके पास अगर कोई सवाल है तो उसे कमेंट बॉक्स में लिखकर हमसे पूछें, हम उसका अपने रिसर्च टीम द्वारा अच्छा से अच्छा और ऑथेंटिक से ऑथेंटिक जानकारी हासिल करके, इंफॉर्मेशन उस पर हासिल करके अपने नेक्स्ट वीडियो में आपको उसका उत्तर देंगे, ताकि और लोग भी उससे लाभ उठा सकें। और यदि अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें, ताकि आपको हमारा इस पार्ट टाइम और Work From Home पे जो वीडियो हैं उनकी जो नए वीडियो हों वो लगातार मिलते रहें।